omshanti. पाँच अक्टूबर की ईश्वर में सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि कर्मों के हिसाब किताब को समझकर अपनी अचल स्थिति बनाने वाले सहज योगी भवा। चलते चलते अगर कोई कर्मों का हिसाब किताब सामने आता है, जो कि हमें ज़्यादातर हर दिन ही आता है, और छोटे स्तर पर आता है, बड़े स्तर पर, मीडियम स्तर पर आते हैं हमें, और चाहे धन का हो, चाहे संबंधों का हो, और चाहे किसी और भी प्रकार का सेहत का हो, तो उसमें मन को हिलाओ नहीं, स्थिति को नीचे ऊपर नहीं करो। स्थिति ऊपर नीचे होती है जब हम क्वेश्चंस पूछना शुरू करते हैं और हम और को ब्लेम करना शुरू करते हैं, और हम पास में जाकर के काश ऐसा ना होता तो, इसमें अगर हम चले जाते हैं, इसको कहते हैं व्यर्थ संकल्प। चलो आया तो परख कर उसे दूर से ही ख़त्म कर दो। अभी योद्धे नहीं बनो, मतलब युद्ध करने वाले, क्यों, क्या, कैसे में जाने वाले। जो जितना ज़्यादा प्रश्न पूछोगे आप क्यों ऐसे क्यों किया, मेरे साथ क्यों हुआ, उतना ज़्यादा हम युद्ध करेंगे, हम सॉल्यूशन ओरिएंटेड नहीं होंगे। फिर सर्वशक्तिमान बाप साथ है तो माया हिला नहीं सकती, लेकिन परमात्मा का साथ लेना, उनके साथ को इस्तेमाल करना हमें आना चाहिए, जो कि तभी पॉसिबल होता है जब हम हर दिन मुरली सुनते हैं और सुबह अमृत वेला meditation करते हैं। सिर्फ निश्चय के फाउंडेशन को प्रैक्टिकल में लाओ और समय पर यूज़ करो तो सहज योगी बन जाएंगे। निश्चय यही है कि हम हर परिस्थिति को पार करते हैं, परमात्मा हमारा साथी है। देर है लेकिन अंधेर नहीं। अगर निरंतर योगी बनो, अब निरंतर योगी बनो, युद्ध करने वाले योद्धे नहीं। तो परिस्थिति आती है तो हम परिस्थिति के पीछे पड़ जाते हैं और बाबा को भूल जाते हैं, वो नहीं। परिस्थिति आ रही है, बाबा को भी याद कर रहे हैं, तो हम निरंतर योगी हैं और युद्ध करने वाले योद्धे नहीं होंगे फिर। omshanti.